दोस्तों, आज का जो हमारा यह वीडियो है, यह वीडियो Electrical से जुड़े हुए सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम Solid Wire और Stranded Wire के ऊपर बात कर रहे हैं। दोस्तों, Solid Wire होता है जो Stranded Wire होता है, इससे जुड़े कई सारे डाउट लोगों के मन में रहते हैं। इसके अलावा इन वायर से जुड़े कुछ क्वेश्चन electrician से, साथ ही साथ दोस्तों जो हमारे जो इंजीनियर होते हैं उस इंजीनियर से भी कई बार पूछ ले जाते हैं उनका बेसिक नॉलेज टेस्ट करने के लिए। इसमें से सबसे जो मुख्य क्वेश्चन होता है वो होता है कि आखिरकार कौन से वायर का उपयोग किस जगह किया जाता है। तो दोस्तों इन सभी सवालों के जवाब आपको आज के इस छोटे से वीडियो में मिलने वाले हैं। दोस्तों अगर हम वीडियो के स्टार्टिंग में सबसे पहले थोड़ा सा Solid Wire और Stranded Wire क्या होता है इसको समझे तो दोस्तों आपने कई बार देखा होगा कई सारे हमारे पास में ऐसे वायर आते हैं जिसके अगर हम इंसुलेशन को ओपन करते हैं, इंसुलेशन को छीलते हैं तो हमको सिर्फ एक ही कंडक्टर, सिर्फ एक ही अंदर वायर दिख रहा होता है। लेकिन कई सारी cable को आप जब छीलते हैं, जो अधिकतर cable को अगर आप छीलते हो तो आप देखते हो उसके अंदर हमें कई सारे पतले पतले वायर हमको अंदर देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों यही इन दोनों के बीच में डिफरेंस होता है। अगर आपको किसी cable के इंसुलेशन के अंदर सिर्फ एक ही कंडक्टर देखने को मिल रहा है तो उसे हम Solid Wire कह रहे होते हैं, और वहीं अगर हमारे एक इंसुलेशन के अंदर कई सारे पतले पतले कंडक्टर का बंच होता है, पतले पतले कंडक्टर का ग्रुप होता है, तो उस वायर को Stranded Wire कहा जाता है। तो दोस्तों अभी तो आपने यह जान लिया कि आखिर Solid Wire और Stranded Wire क्या है। इसके बारे में दोस्तों अब हम इनके बारे में डिफरेंस को समझेंगे, इसके अलावा इन दोनों की प्राइस के बारे में बात करेंगे और साथ ही में किस वायर का उपयोग किस जगह किया जाता है उसे भी हम जान लेंगे। लेकिन दोस्तों इन सभी चीजों पे आगे बढ़ने से पहले मैं एक मिनट आप सभी को एक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज के बारे में बताने जा रहा हूं, तो आप सभी इसको जरूर सुने और इसका फायदा जरूर उठाए। तो दोस्तों जैसा कि हम सभी को पता है, चाहे हम किसी भी इंडस्ट्री के अंदर काम कर रहे हो या फिर हम हमारा सेल्फ खुद का कुछ काम कर रहे हो, इन सभी में काम करते समय हमें कई बार एक्सेल सॉफ्टवेयर की जरूरत जरूर पड़ती है। अगर हम Electrical की ही बात करें, Electrical में एक्सेल सॉफ्टवेयर कहाँ उपयोग में आ जाता है, तो अगर आप किसी इंडस्ट्री में काम कर रहे हो तो हम अपने बिल मेंटेन करने के लिए, बिल के डेटा को सेव रखने के लिए इंडस्ट्री में एक्सेल सॉफ्टवेयर का उपयोग कर रहे होते हैं। इसके अलावा अगर आप इंजीनियर पद पे हो तो आपके नीचे जो भी एम्प्लॉय है, जो भी वर्कर है, उनकी अटेंडेंस मेंटेन करने के लिए, मतलब कि एक्सेल का कोई एक यूज नहीं है, इसके कई जगह कई अलग-अलग तरीके से उपयोग होते हैं। इसलिए दोस्तों चाहे आप स्टूडेंट हो, फ्रेशर हो या फिर कहीं पे वर्क कर रहे हो, तो आपको एक्सेल का नॉलेज होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो दोस्तों इसी चीज को ध्यान में रखते हुए मैंने आप सभी के लिए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का फ्री में कोर्स अवेलेबल कराया है। और इतना ही नहीं दोस्तों, आप फ्री में कोर्स की मदद से एक्सेल को चलाना तो सीखेंगे, साथ ही साथ सभी हमारे सब्सक्राइबर को फ्री में सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। तो दोस्तों इसे फ्री में इनरोल करने के लिए, सर्टिफिकेट लेने के लिए आपको क्या करना है, आपको सिंपल सा हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आना है। यहाँ पे वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको यहाँ पे कोर्स का लिंक लिखा हुआ दिख रहा है। इस लिंक पर क्लिक करते ही आप आपके ब्राउजर को सेलेक्ट करेंगे और ब्राउजर की मदद से हमारा वह लिंक ओपन हो जाएगा। और दोस्तों लिंक को ओपन करते ही आपके सामने आ गया है कि ये जो है ये एडवांस एक्सेल का ट्यूटोरियल ऑनलाइन कोर्स है, जिससे हम यहाँ से इनरोल कर सकते हैं चौदह सौ पिचहत्तर रुपए में। लेकिन दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं आप सभी को ये फ्री में दिलाने वाला हूँ, इसलिए आप सभी इसको आके जल्दी से इनरोल कर लीजिए और आप सर्टिफिकेट ले लीजिए।
और दोस्तों यह जो आपको कोर्स और सर्टिफिकेट जो मिलेगा यह ई लर्न मार्केट्स की तरफ से मिलेगा। और दोस्तों यह ई लर्न मार्केट्स कौन है तो आपको यह पता होना चाहिए, यह इंडिया का एक काफी प्रीमियम फाइनेंशियल नॉलेज देने का एक प्लेटफॉर्म है। तो दोस्तों इन्हीं ई लर्न मार्केट्स डॉट कॉम की तरफ से सभी Electrical Dost की फैमिली के लिए यह पंद्रह सौ रुपए का एडवांस एक्सेल का कोर्स सभी को फ्री में मिलेगा। इसको इनरोल करना भी काफी सिंपल रखा गया है, हमें सिर्फ यहाँ पे इनरोल नाउ के बटन को दबाना है। यहाँ पे हम किसी भी अकाउंट की मदद से डायरेक्ट हमारा साइन इन कर सकते हैं। और साइन इन करने के बाद में मैं यहाँ पे इनरोल नाउ पे वापस से दबाऊंगा। और दोस्तों इसके बाद में मैं यहाँ पे अपना नाम, नंबर, कंट्री, स्टेट और पिन कोड डालने के बाद यहाँ पे अपडेट प्रोफाइल पे क्लिक करूंगा। और इतना करने के बाद में दोस्तों आपके पास में यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा जो कि पेमेंट का है कि बारह सौ पचास रुपये कोर्स है और टैक्स जुड़ के यहाँ पे हमारा पंद्रह सौ रुपये का हो रहा है। लेकिन आपके सामने यहाँ पे Coupon Code का ऑप्शन आ रहा है, आप यहाँ पे आइए, यहाँ पे Coupon Code डालिए हमारा E D one double zero. E D का मतलब हो गया हमारा Electrical Dost और लिखना है हंड्रेड, मतलब कि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हमारा फ्री होने वाला है। तो यहाँ पे अप्लाई पे जैसे क्लिक करूंगा तो आप यहाँ देखेंगे कि हमारी जो भी फीस थी वो फीस हमारी बिल्कुल जीरो हो गई है और अभी हमें यहाँ पे नीचे बिल्कुल जीरो रुपए पे करना है। तो आगे यहाँ पे आ गया है आपके सामने स्टार्ट लर्निंग, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा स्टार्ट लर्निंग पे और स्टार्ट लर्निंग पे क्लिक करते ही यह जो पंद्रह सौ रुपए का कोर्स था एडवांस एक्सेल का, ये हम सभी के लिए बिल्कुल फ्री हो चुका है। तो दोस्तों आप सभी इसको बिल्कुल इनरोल कीजिए, यहाँ से इस कोर्स को कंप्लीट करके यहाँ पे इसमें सर्टिफिकेट भी मिलता है, उस सर्टिफिकेट को भी आप लीजिए और आपकी सीवी के साथ में जरूर जोड़िए ताकि आपको फ्यूचर में आपके प्रोफेशनल कैरियर में काफी अच्छी बूस्ट ग्रोथ देखने को मिले। दोस्तों अब इन सभी के बाद में हम वापस हमारे टॉपिक के ऊपर आ जाते हैं जिसके अंदर हमने Solid Wire क्या होता है और Stranded Wire क्या होता है, ये कैसे होते हैं, इसको तो हमने समझ लिया था, लेकिन अब हम नेक्स्ट इनके बीच में डिफरेंस क्या है वो हम जान लेते हैं। वैसे तो दोस्तों इन दोनों वायर के बीच में कई तरीके से हम अंतर को बता सकते हैं, लेकिन हम सभी practical जो अंतर आ रहे हैं जो कि हमें इंटरव्यू में हमारे काफी मदद करेंगे उसके बारे में हम ज्यादा फोकस करेंगे। दोस्तों सबसे पहला जो डिफरेंस आ जाता है वो आ जाता है हमारा इन दोनों की प्राइस को लेकर। हमारा जो सॉलिड जो वायर होता है वो आपको मार्केट में उसकी प्राइस कम देखने को मिलेगी Stranded Wire के कंपेरिजन में। मतलब कि अगर आप मार्केट से फोर स्क्वायर एम एम का Stranded Wire भी लाते हो और फोर स्क्वायर एम एम का Solid Wire ही लाते हो तो इस केस में Solid Wire आपको Stranded Wire से सस्ता मिल जाएगा। अब दोस्तों यह जवाब सुनते ही हमारे मन में सवाल यही आ रहा होगा कि आखिरकार इस Solid Wire की प्राइस क्यों कम है। तो Solid Wire की प्राइस कम इस वजह से है क्योंकि Solid Wire को बनाने में जो प्रोसेस होता है, जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग की जो कॉस्ट होती है वो हमारी कम होती है। यह कम इस वजह से होती है क्योंकि Solid Wire के केस में हमें सिर्फ एक कंडक्टर को लेना होता है और इस कंडक्टर के ऊपर डायरेक्ट बस इंसुलेशन लगा देना होता है और हमारा ये वायर कंप्लीट हो गया। लेकिन Stranded Wire के केस में हमारे कुछ प्रोसेस बढ़ जाते हैं। सबसे पहले चीज हमें कई सारे वायर को लेना पड़ता है, उन सभी वायर का बंच बनाना पड़ता है, उनको ट्विस्ट करना पड़ता है और उसके बाद में हमें उसे इंसुलेशन से टेप करना होता है। तो दोस्तों जैसा कि हमने देखा Stranded Wire के केस में हमारा इससे मैन्युफैक्चरिंग का जो प्रोसेस है वो बढ़ गया है, तो इसी वजह से हमारे Stranded Wire की जो कॉस्ट होती है, जो इसकी प्राइस होती है, वो भी हमें मार्केट में ज़्यादा देखने को मिलती है। इसके बाद में दोस्तों जो दूसरा डिफरेंस जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकली है और आप सभी को पता होना चाहिए कि जो Solid Wire होता है वो हमारा थोड़ा कम फ्लेक्सिबल होता है Stranded Wire के कंपेयर में। यहाँ पे फ्लेक्सिबल का मतलब क्या है दोस्तों? फ्लेक्सिबल का मतलब सिंपल सा है, जैसा कि हमें पता है हम कहीं पर वायर को उपयोग करते हैं तो उस वायर को हमें कई बार कई जगह घुमाना होता है, कई जगह मोड़ के ले जाना होता है, तो उस जगह हम सभी को यही रिक्वायरमेंट होती है कि हमारे पास में फ्लेक्सिबल वायर हो ताकि वो आसानी से मुड़ जाए, हम उसे कहीं पे भी रोल करके एक जगह से दूसरी जगह आसानी से ले जाए। तो दोस्तों यह जो फ्लेक्सिबिलिटी का जो नेचर होता है वो हमें ज़्यादा Stranded Wire के केस में मिलता है। Solid Wire जो होता है वो हमारा स्टैंडर्ड कंपेयर में कम फ्लेक्सिबल होता है। और Solid Wire के केस में तो एक प्रॉब्लम यह भी होती है कि अगर हम इसे ज़्यादा बार बेंड करते हैं या ज़्यादा बेंड देने की कोशिश करते हैं तो Solid Wire के ब्रेक होने के भी चांसेस होते हैं। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि फ्लेक्सिबिलिटी के मामले में हमारा Stranded Wire solid wire के कंपेयर में ज़्यादा अच्छा होता है। इसके बाद में दोस्तों एक और आखिरी और सबसे जो महत्वपूर्ण जो डिफरेंस इन दोनों के बीच में हो जाता है वो हो जाता है जो Stranded Wire होता है, इसके अंदर हमारा एसी करंट Solid Wire के कंपेयर में ज़्यादा फ्लो होता है। मतलब कि उदाहरण के तौर पे ऐसे समझिए कि आपके पास में फोर स्क्वायर एम एम का Solid Wire भी है और फोर स्क्वायर एम एम का Stranded Wire भी है। तो इस केस में क्या होगा, हमारी जो फोर स्क्वायर एम एम की Stranded Wire वाली जो cable होगी इसमें से हम ज़्यादा करंट को गुजार पाएंगे सॉलिड के कंपेयर में। अब आप सभी मन में यही सवाल आ रहा होगा कि आखिरकार ऐसा क्यों, दोनों के अंदर ही हमारा Copper का ही कंडक्टर है और दोनों की साइज बिल्कुल सेम है जो कि फोर स्क्वायर एम एम है, तो फिर ऐसा क्यों हो रहा है कि स्टैंडर्ड में हम ज़्यादा करंट को गुजार पा रहे हैं, सॉलिड के अंदर हम कम करंट को गुजार पा रहे हैं। तो दोस्तों इस सवाल का जो पूरा आंसर हो जाता है वो एक वर्ड में हो जाता है हमारा Skin Effect. आप सभी को पता होना चाहिए कि जब भी हम एसी करंट को फ्लो कराते हैं तो उस समय हमारा Skin Effect क्रिएट होता है और इसी Skin Effect के क्रिएट होने के कारण ही Solid Wire से एसी करंट को ज़्यादा फ्लो नहीं कराया जा सकता स्टैंडर्ड के कंपेयर में। दोस्तों अगर आपको इस Skin Effect के बारे में डिटेल में जानना है कि Skin Effect क्या होता है, क्यों होता है, इससे जुड़े सारी बातें आपको जाननी है तो इसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखा है, वह वीडियो आप इसी वीडियो के एंड स्क्रीन में जाके देख सकते हैं। अभी के लिए दोस्तों हमने इन दोनों वायर के बीच में कुछ मुख्य अंतर जान लिए, इसके साथ साथ इनके प्राइस के बारे में भी बात करी, लेकिन अब हमारे सामने एक आखिरी और मुख्य सवाल बच जाता है, वो है कि आखिरकार कौन से वायर को हम किस जगह उपयोग करेंगे, सॉलिड को किस जगह उपयोग करेंगे और स्टैंडर्ड को किस जगह उपयोग करेंगे। तो दोस्तों जैसा कि अभी मैंने लास्ट आपको यही चीज़ बताई कि हमारा जो एसी करंट होता है वो एसी करंट Stranded Wire से अच्छे से फ्लो होता है, लेकिन Solid Wire के केस में हमारा Skin Effect ज़्यादा क्रिएट होगा और हमारा कम करंट फ्लो हो पाएगा। तो इस वजह से एक बात तो पूरी तरीके से यही क्लियर कर लीजिए कि जब भी हम एसी करंट को अगर हमें कहीं फ्लो कराना है तो उस समय हम बेहिचक Stranded Wire को ही उपयोग करेंगे। और आप इस चीज़ को प्रैक्टिकली देख भी सकते हो, हमारी जो ट्रांसमिशन लाइन होती है उसके अंदर जो वायर होता है वो हमारे Stranded Wire ही होते हैं, हमारे कई सारे वायर का बंच करके उपयोग में लिया जाता है। इसके अलावा हमारे घरों की wiring के अंदर भी आप देख सकते हो सभी जगह Stranded Wire का ही उपयोग किया जाता है। वो भी इसी वजह से किया जाता है क्योंकि हमारे घरों के अंदर एसी सप्लाई का उपयोग करें। तो पहली चीज़ तो ये क्लियर हो गई, आप इंटरव्यू में बोल सकते हो कि कहीं पर भी अगर हमें एसी करंट को गुजारना है तो उस समय हम स्टैंडर्ड ही उपयोग करेंगे। और इसी के साथ साथ दोस्तों दूसरी लाइन हम Solid Wire के केस में इंटरव्यू में क्या बोलेंगे तो Solid Wire के केस में आप ऐसे बोलेंगे कि Solid Wire का उपयोग सबसे पहली चीज़ तो डीसी में ही किया जाएगा, इसका एसी में उपयोग नहीं किया जाएगा। और डीसी में भी हम Solid Wire का उसी जगह उपयोग करेंगे जहां पर हमारे वायर की जो प्लेस है वो बिल्कुल फिक्स्ड है, उस प्लेस को हमें बार बार चेंज नहीं करना होता। ऐसा नहीं कि हमने एक बार वायर को इधर लगाया फिर थोड़े दिन बाद हमारी वो जो मोटर है या हमारा जो भी लोड है वो दूसरी जगह जा रहा है तो हमें वायर को वापस से उठा के दूसरी जगह ले जाना पड़ रहा है। मतलब कि जहाँ पे भी डीसी करंट फ्लो हो रहा है और वो प्लेस बिल्कुल फिक्स्ड है तो वहाँ पर तो हम सोच सकते हैं कि हम वहाँ पे Solid Wire का उपयोग करें। लेकिन आप सभी ने देखा होगा कि हम घरों की छत पर सोलर पैनल उपयोग कर रहे होते हैं, या फिर आपने कई बार इंडस्ट्री के अंदर भी देखा होगा कि हम डीसी करंट का कई जगह उपयोग कर रहे होते हैं, डीसी सप्लाई का उपयोग करते हैं, लेकिन हम उस जगह भी Stranded Wire को भी उपयोग कर रहे हैं। तो वहां पर Stranded Wire उपयोग करने के पीछे का रीजन क्या है? तो वहां पर रीजन ये आ जाता है हमारे फ्लेक्सिबिलिटी को लेकर। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो Solid Wire होता है उसको बार बार मोड़ने बेंड करने से उसमें डैमेज होने के चांसेस होते हैं, लेकिन Stranded Wire हमारा फ्लेक्सिबल होता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि ऐसी जगह जहां पर हमारा डीसी करंट फ्लो हो रहा है लेकिन हमें हमारे वायर के साथ में थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए, तो अगर हमारी कुछ ऐसी रिक्वायरमेंट है तो उस समय हम डीसी करंट के साथ में भी Stranded Wire का ही उपयोग करेंगे, उस समय हम Solid Wire का उपयोग नहीं करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको सॉलिड Stranded Wire से जुड़े कई सारे पॉइंट्स क्लियर हुए होंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप इस वीडियो को लाइक करके जो बताएं। साथ ही में दोस्तों आखिरी के अंदर मैं एक बार वापस से ईलर्नमार्केट्स डॉट कॉम को धन्यवाद बोलना चाहूंगा, जिन्होंने सभी Electrical Dost के लिए फ्री में पंद्रह सौ रुपए का एडवांस एक्सेल का कोर्स दिया। उनको एक बार हम दिल से धन्यवाद बोलेंगे। इसके अलावा दोस्तों आपके इस टॉपिक से जुड़े या फिर और कोई Electrical जुड़े क्वेश्चन है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।